जय श्री राम दोस्तों तो आज मैं बना रही हूँ pav bhaji. तो bhaji की recipe बहुत बहुत simple है। इसमें कोई तड़का वड़का नहीं लगाना है आपको। मैंने यहाँ पे कुकर लिया है, उसमें लहसुन, हरी मिर्च, प्याज बारीक काट के, शिमला मिर्च डाला है बारीक काट के, और ये है कद्दू जो मैंने काफ़ी फाइन काटा हुआ है। और ये है चुकंदर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, ज़रूर डालना। और टमाटर डाले मैंने यहाँ पे दो से तीन टमाटर डाले हैं। और उसके बाद मेरे पास यहाँ पे दो उबले हुए आलू थे, मैंने वो डाले हैं। आप चाहे तो कच्चे आलू छील के काट के डाल सकते हैं इसमें। फिर मैंने यहाँ पे सब्ज़ी मसाले लिया है, आप चाहो तो pav bhaji मसाला अगर आपके पास है तो आप वो डालना। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट एक चम्मच, और फिर डाल देंगे लाल मिर्च एक चम्मच, धनिया पाउडर। बहुत ही simple recipe है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पे धनिया पाउडर मैंने डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे जीरा पाउडर। तो ये मेरे पास जीरा पाउडर है, मैं ये डाल रही हूँ आधा चम्मच। तो जीरा पाउडर डालने के बाद फिर हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी थोड़ी सी। और अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप वो भी ज़रूर डालना, मेरे पास यहाँ पे नहीं था तो मैंने कसूरी मेथी डाला है। और हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप पानी। पानी बहुत ज़्यादा आपको नहीं डालना है, उतना ही डालना कि सब्ज़ी हमारी जले नहीं और अच्छे से गल जाए। बस सारी, सारे मसाले हो गए हैं, हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डाल देना। और नमक डाल के हम इसको बंद करके रख देंगे। दो सीटी में अच्छे से सब्जियां गल गई थी, तो मैंने यहाँ पे कुकर चढ़ा दिया। आप इसमें दो चम्मच तेल, सरसों का तेल ज़रूर डाल देना। मैं यहाँ पे शूट करना भूल गई, तो दो चम्मच मैंने इसमें तेल भी डाला था लास्ट में। तो ये मैंने थोड़ी सी चीनी डाली है, एक पिंच, और नींबू का रस। तो ढेर सारा मैंने यहाँ पे नींबू का रस डाला है, क्योंकि pav bhaji bhaji मोस्टली खट्टी ही अच्छी लगती है। बस अब अगर आपके पास पोटैटो मैशर है तो आप उससे करना, मेरे पास नहीं था तो मैंने चमचे से किया है। मैंने लो फ्लेम पे रख के इसको कंटिन्यूसली 10 से 15 मिनट तक चलाया कंटिन्यू, तो ये अच्छे से मैश हो गया था। तो भा, bhaji हमारी एकदम तैयार है, इसमें कोई मेहनत नहीं, कोई टाइम नहीं, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना।
और अब हम इसमें लास्ट में ऐड करेंगे बटर। तो बटर मेरे पास था नहीं तो मैंने यहाँ पे घी ऐड किया है। आप घी डालना, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। दो चम्मच घी यहाँ पे डाल के फिर दस मिनट तक इसको मैश करते रहेंगे हम लोग। तो भाजी हमारी एकदम रेडी है। अब हम यहाँ पे पाव सेंक लेते हैं। तो पाव में मैंने थोड़ी सी भाजी लगाई है अंदर और इसके ऊपर थोड़ा सा बटर या घी लगा के इसको ग्रिल कर लेंगे या फिर तवी पे भी सेक सकते हैं। तो मैंने इसको यहाँ पे ग्रिल किया है।
तुम खाओगी? वो अच्छी डाली।
तो tasty yummy pav bhaji ready है। बहुत ही कम टाइम में आप ज़रूर ट्राई करना। Thank you for watching, like and subscribe. Bye.